નમસ્કાર મિત્રો, એચકે એજ્યુકેશન ગાઈડમાં હું ધર્મિષ્ઠા તમને welcome કરું છું. ફ્રેન્ડ્સ, આ એક રિક્વેસ્ટેડ વિડીયો છે. આના પહેલાં મેં જે ઈવીએસનું પેપર બનાવ્યું હતું એના ઉપરથી ઘણા ફ્રેન્ડ્સની રિક્વેસ્ટ હતી કે એમના બાળકો માટે આ રીતના હું બીજું પેપર બનાવું, કારણ કે હમણાં શું છે કે એક્ઝામ સ્ટાર્ટ થઈ રહી છે અને એકથી છ ચેપ્ટર ઈવીએસના આવવાના છે. તો ચેપ્ટર એક્સપ્લેન નથી કરવાની, પરંતુ ડાયરેક્ટ તમને જે અત્યારે બે ચેપ્ટરના ક્વેશ્ચન આન્સર્સ જે પેપર બનાવ્યું છે એ તમને આપીશ અને થોડું ઘણું સમજાવતી જઈશ. અને આ જે છે એની લિંક તમને ડિસ્ક્રિપ્શનમાં મળી રહેશે પહેલા ચેપ્ટરની, અને એનું જે પેપર બનાવ્યું છે એ હું તમારી સાથે પહેલાં શેર કરીશ. અને હા, બીજી વસ્તુ એ કે હું હિન્દીમાં વાત કરીશ જેથી બાળક તમારું સમજી શકે. તો ચાલો આપણે સ્ટાર્ટ કરીએ. Friends, chapter one, what did Poonam see? तो उसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, where can you find the following animals. तो जो ये एनिमल्स है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें बताया है कि ये एनिमल्स है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलते हैं। और हाँ पेरेंट्स, दूसरी बात ये थी कि आपके बच्चों को एनिमल्स, बर्ड्स और जितने भी वाटर एनिमल्स है उनके स्पेलिंग लर्न कराओ, तो उसे पता चले कि कौन कौन से स्पेलिंग है। क्योंकि मेरे पास एक बच्चा आया था, उसे मैंने पूरा चैप्टर पढ़ाया तो वो काउ, बफेलो, गॉट, सीप ये तुरंत बोल देते थे, पर जब उसे मैंने बताया कि स्क्वायरल, स्क्वायरल यानी क्या है, तो उसे पता नहीं था। तो आप भी आपके बच्चे का रिवीजन भी हो जाएगा और उसे पता भी चलेगा कि कौन कौन से एनिमल्स है, बर्ड्स है, तो उनका रिवाइज रिवाइज भी हो जाएगा। तो इस तरह से आप करवाओ। फर्स्ट क्वेश्चन है काउ, बफेलो, गॉट, सीप, तो ये सब हमें कहाँ दिखने को मिलते हैं? तो फार्म, उसका स्पेलिंग आएगा F A R M, farm. तो फ्रेंड्स, अभी मैं इस यहाँ पे आंसर नहीं लिख रही हूँ क्योंकि ये मैंने मेरी डॉटर के लिए बनाया है। मैं आंसर लिखूंगी तो उसे पता चल जाएगा और पेंसिल से भी लिखूंगी तो आपको लाइटली दिखाई नहीं देगा, इसीलिए। सेकंड क्वेश्चन है लायन, एलिफेंट, टाइगर, बियर। तो ये जो है वाइल्ड एनिमल है, तो वो हमें जंगल में दिखेंगे, ठीक है। फिर है फिश, क्रोकोडाइल, फ्रॉग, ये वाटर एनिमल है तो ये हमें पानी में दिखेंगे, तो यहाँ पे हम वाटर लिखेंगे। फिर है ग्रासहॉपर, बटरफ्लाई, वेस्प, तो ये क्या है कि गार्डन में होते हैं, तो हम यहाँ पे गार्डन लिखेंगे। इसी तरह नेक्स्ट है क्राउ क्रॉ, स्पैरो, मंकी और स्क्वायरल, तो ये कहाँ पेड़ पे होते हैं ज़्यादातर, तो हम यहाँ पे ट्री लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है She can hear various noises made by birds, animals in the forest. Friends यहाँ पे बताया है she can hear, तो CH के रिलेटेड है, तो CH में सी कौन है? पूनम है, ठीक है। तो हम ये पूनम है, उसने जो एनिमल्स को आवाज़ सुनी है उस पर उसे टिक मार्क करनी है। तो फर्स्ट है अ काउ मोज या म्याउस। तो काउ कैसे बोलती है? तो मोज, तो इस पर आएगा, ठीक है। इसी तरह से अ बर्ड, तो थ्रिप्स या रॉर, रॉर है तो वो लायन है तो आएगा, पर हमें यहाँ पे बर्ड बर्ड का है तो थ्रिप्स आएगा। इसी तरह फ्रॉग है, तो फ्रॉग में भी आप देख रहे हो यहाँ पे क्रॉक आएगा, क्रॉक्स। फिर नेक्स्ट है अ कैट, तो म्याउस, अ डॉग तो बार्क्स। इसी तरह हमें इस पे टिक करनी है। काउ है तो मूज, बर्ड है तो चिप्स, फ्रॉग है तो क्रॉक्स, कैट है तो म्याउस, डॉग है तो बार्क। ओके, क्वेश्चन थर्ड है who am आई। तो हमें इसमें पहचानना है कि कौन ये जो है वो कौन है। फर्स्ट है I appear mostly after rainfall and I crawl. तो जो बारिश के बाद निकलता है, ज़्यादातर क्या होता है बारिश आने के बाद दिखता है, तो यहाँ पे स्नेल आएगा। आपको ये दोनों याद रखना है, मोस्टली आफ्टर रेनफॉल और क्रॉल, जो ज़मीन पे सरकता है तो स्नेल आएगा उसका आंसर। नेक्स्ट है I live in a desert and I can survive without water for many days. जो पानी के बगैर ज़्यादा दिन रह सकता है, और डेजर्ट, डेजर्ट यानी रन में, तो यहाँ पे हम कैमल लिखेंगे, ठीक है। Next question third, I am the king of animals and I live in the forest. King of animals तो लायन। इसी तरह से आपको ज़्यादातर यही याद रखना है, मोस्टली आफ्टर रेनफॉल और क्रॉल तो स्नेल। इसी तरह डेजर्ट है और बगैर पानी के विदाउट वाटर तो कैमल। फिर किंग ऑफ एनिमल्स तो जो जंगल का राजा है तो लायन। इसी तरह से I fly and catch insect in my web, तो तो इसमें याद रखना है catch insect in my web. Web तो जो जाला होता है ना वो सबके घरों में होते ही है, जब घर सफाई होती है ना तब निकलते हैं, तो इसमें आएगा स्पाइडर, ठीक है। अब हम नेक्स्ट लेंगे five number, I am farmer's friend and I plough field for them. तो फार्मर्स फ्रेंड बताया है, तो फार्मर्स फ्रेंड में क्या आएगा? ऑक्स।
फिर है I am mostly white in colour, I produce milk. तो ज़्यादातर वो वाइट कलर का होता है और प्रोड्यूस मिल्क, तो प्रोड्यूस मिल्क है तो यहाँ पे काऊ आएगा, ठीक है, जो दूध देता है। नेक्स्ट है my hair is used as wool for making woollen clothes. जो वुलन क्लॉथ्स बनाता है जिसके हेयर से, तो सीप। इसी तरह next, I never make a home, I hatch eggs in other nest. इसमें क्या है कि वो खुद का घर कभी नहीं बनाता, पर दूसरे के जो घर है उसके अंदर वो उसके एग रखता है। तो इसमें आएगा कुकू, कुकू यानी कोयल। आप कोयल भी लिख सकते हो और कुकू भी लिख सकते हो। अब क्वेश्चन फोर है the various sounds they make name of the animals. तो जो ये एनिमल्स, बर्ड्स और एनिमल्स है उसकी आवाज़ आपको इसमें से मैच करनी है। ये मैच it है स्पैरो, तो इसमें से आपको मैच करना है, तो चिप्स। स्क्वेरल, तो उसमें क्या आएगा आपको स्क्वैक, ये वाला, ये स्क्वैक। फ्रॉग तो क्रॉक, मंकी तो हुप और हनी बी तो बीज। इस तरह से ये सारे मैच हो गए, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट चैप्टर का पूरा हो गया है। अब हम सेकंड चैप्टर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चैप्टर सेकंड लिखा है, तो यहाँ से हमारा चैप्टर सेकंड का स्टार्ट होता है। और फ्रेंड्स दूसरी बात ये कि अगर आपको चैप्टर भी समझना है तो फर्स्ट चैप्टर मैंने दिया हुआ है और सेकंड चैप्टर है वो अभी तक मैंने करवाया नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम पास में आ रही थी और कई लोगों की रिक्वेस्ट थी कि आप पेपर ही बना के हमें दो, तो मैंने जस्ट पेपर ही बनाया है। आपको किसी को चाहिए तो मुझे कमेंट में लिख के देना, तो मैं वीडियो भी बना दूंगी इसका, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट चैप्टर लेंगे। Name any five plants that you see around your house. तो फ्रेंड्स ये है ना प्लांट के बारे में है, फेरी प्लांट्स चैप्टर का नाम है, the plant फेरी इस चैप्टर का नाम है। तो आपको इसमें फाइव प्लांट्स के नाम बताने हैं जो आपके वरांडे में होते हैं, आपके घर के आसपास होते हैं। तो उसमें आप लिखोगे तो ऐसे लिख सकते हो, एक तुलसी है, फिर मनी प्लांट है, वो सबके घर में होता ही है, मैरीगोल्ड भी सबके घर में होता है, और फिर आप लिख सकते हो रोज़ या मोगरा, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन है, can you name the flowers some shrubs herbs. तो ये शॉप्स है, तो शॉप्स किसे बोलते हैं? जो थोड़े बड़े प्लांट होते हैं, पेड़ जितने नहीं पर पेड़ से छोटे और थोड़े बड़े होते हैं।
फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे श्रब्स और हर्ब्स दोनों एक में ही लिखा है, तो आपको श्रब्स ऐसे पूछा हो क्वेश्चन में, can you name the flower some shrubs या हर्ब्स, तो आप दोनों कर सको, इसीलिए मैंने दोनों एक क्वेश्चन में लिखा है। तो श्रब्स में आएगा रोज, हिबिस्कस, तुलसी, मेहंदी और कॉटन प्लांट। इसी तरह हर्ब्स है, तो हर्ब्स क्या है, इतनी हमारी फिंगर से थोड़े बहुत कम ज़्यादा होते हैं, बहुत बड़े भी प्लांट नहीं होते, उसे हर्ब्स कहा जाता है। जैसे कि मिंट है, कोरिएंडर है, स्पिंच है, एलोवेरा, ये सब हर्ब्स में आएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, underline the correct answer, leaves that give us oil. Friends, इसमें है क्या कि अंडरलाइन the correct answer, तो ये आपको नहीं लिख, इस तरह से नहीं करना है। मैं, मैंने क्या है मेरी बेबी के लिए बनाया है, तो ये एम सी क्यू के तरीके से भी हो सकता है, और मैं ऑप्शन कभी भी नहीं लिखती हूँ तो उसे पता चले। ऑप्शन होगा तो क्या है, कई बच्चे ऐसे ही पता लिख देते हैं कि ऑयल है ना, तो ऑयल के अंदर यही आएगा इन तीनों में से। इस तरह से कई बच्चे करते हैं और वो स्पेलिंग भी अच्छे से लर्न नहीं करते, वो करे, इसीलिए मैंने इस तरह से लिखा है। तो आप भी आपके बच्चों को इस तरह से करवा सकते हो। Leaves that give us oil, जो जिस जो पन्ने हैं वहाँ से हमें ऑयल मिलता है वो उसका है, तो एक्यूलेप्टस आएगा, फिर कस्टर आ सकता है, सनफ्लावर, मस्टर्ड, कोकोनट, इसमें से कोई भी आप लिख सकते हो। सेकंड है लीव्स यूज्ड एज स्पाइसेस, तो जो हमें तीखा के लिए हम यूज़ करते हैं तो उसमें क्या आएगा, curry leaves. Stem used as a vegetable, तो इसमें आप पोटैटो, जिंजर ये भी लिख सकते हो। Root used as a vegetable, root यानी जो ज़मीन के अंदर से होता है, तो उसमें आप रेडिश, कैरेट ये सब लिख सकते हो। लीव्स यूज्ड एज एंटीसेप्टिक, जो हम दवाई के तरीके से यूज़ करते हैं, तो इसमें आप तुलसी, नीम ये लिख सकते हो। फिर है leaves crushed to decorate hand, तो अपने हाथ सजाने के लिए जो लेते हैं हम, तो उसके लिए हम मेहंदी लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमारा फर्स्ट और सेकंड चैप्टर हो गया है। और अब जो थर्ड चैप्टर है उसका भी मैं वीडियो आपको कुछ ही दिनों में साथ शेयर करूँगी, क्योंकि अभी मेरी तबीयत थोड़ी अच्छी नहीं थी तो मैंने मैं कर नहीं पाई, पर मैं ट्राई करूँगी कि जितनी जल्दी हो सके मैं सिक्स चैप्टर कंप्लीट कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना और आप जैसे दूसरे फ्रेंड्स हो तो उनके साथ शेयर भी करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.